Good morning friends, मैं अर्चना सिंह आप लोगों का एक july दो हज़ार बीस के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स में welcome करती हूँ। तो आज हम देख लेते हैं देश और दुनिया में क्या नया है। और जो व्यूवर्स पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं, प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलें, क्योंकि U P P S C, U P S C, M P P S C main से रिलेटेड सीरीज़ हमारे चैनल पे यहाँ पर चलाई जा रही है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में भारतीय नौसेना में एक उन्नत एंटी टॉर्पीडो डिकाय सिस्टम शामिल किया गया है, तो इसका क्या नाम है? इसका नाम है मारीच। इसके बारे में डिटेल देख लेते हैं हम लोग। तो भारतीय नौसेना में एक उन्नत anti torpedo decoy system Marich को अपने बेड़े में शामिल किया गया है। सिस्टम को डी आर डी ओ द्वारा स्वदेशी रूप से डिजाइन और विकसित किया गया है और यहाँ आने वाले टॉर्पीडो का पता लगाने और उनकी लोकेशन की जानकारी देने और उन्हें बेअसर करने में ये सक्षम है। अगर हम भारतीय नौसेना की बात करें तो इसे इंग्लिश में इंडियन नेवी कहा जाता है। इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में। नौसेना दिवस मनाया जाता है चार दिसंबर को और नौसेना के अध्यक्ष हैं इस समय एडमिरल करमवीर सिंह। डी आर डी ओ की यहाँ पे बात करते हैं तो डी आर डी ओ की फुल फॉर्म है defence research and development organisation, रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन। इसकी स्थापना हुई थी नाइनटीन फिफ्टी एट को। इसका मुख्यालय है नई दिल्ली में और इसके अभी प्रेजेंट में जो अध्यक्ष हैं वो है जी सतीश रेड्डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने किल कोरोना अभियान शुरू करने का ऐलान किया है? तो ये किया है मध्य प्रदेश राज्य सरकार ने। अब यहाँ इसके एक्सप्लेनेशन देखते हैं तो इस अभियान के तहत डोर टू डोर सर्वेक्षण किया जाएगा और लोगों का कोविड के साथ अन्य बीमारियों का भी परीक्षण किया जाएगा। अब मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश की राजधानी है भोपाल, मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान, राज्यपाल यहाँ के हैं लालजी टंडन। और अगर यहाँ के नेशनल पार्क की बात करें तो ये है बांधवगढ़ नेशनल पार्क, जीवाश्म national park, Kanha national park, Madhav national park और प्रियदर्शनी नेशनल पार्क, और एक और है सतपुड़ा नेशनल पार्क। तो सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क वो है वो मध्य प्रदेश में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं तो हाल ही में भारत सरकार ने कितने चीनी ऐप पर बैन लगाया है? तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए, उनसठ चीनी ऐप पर बैन लग चुका है इस समय। तो इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय ने घोषणा की है कि भारत सरकार द्वारा उनसठ चीनी मोबाइल ऐप को ब्लॉक करने का निर्णय लिया गया है, जो भारत की संप्रभुता और अखंडता, भारत की रक्षा, राज्य की सुरक्षा और सार्वजनिक व्यवस्था के लिए नुकसानदेह है। ऐप में कुछ एग्जाम्पल जैसे कि TikTok, SHAREit, U C browser etcetera इस टाइप के ऐप हैं। और एक क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि किस मंत्रालय ने इसको ब्लॉक करने का निर्णय किया है, तो इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय, ये आप याद रखेंगे यहाँ पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं।
हाल ही में माइकल मार्टिन किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो ये हमारे बने हैं अभी आयरलैंड के नए प्रधानमंत्री। वर्तमान में आयरिश संसद के निचले सदन में कुल कुल जो है एक सौ साठ सीटें हैं। इस चुनाव में माइकल मार्टिन के पक्ष में तिरानवे वोट, तिरसठ विरुद्ध में और तीन पर मतदान ही नहीं हुआ था। वह दो हज़ार ग्यारह से फियाना फील्ड पार्टी के नेता भी हैं। आयरलैंड की अगर हम बात करें तो इसकी कैपिटल है डबलिन, इसकी मुद्रा है यूरो और राष्ट्रपति है माइकल डी हिंगिस और अभी प्रधानमंत्री जो बने हैं वो है माइकल मार्टिन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में आई सी सी के एलीट पैनल में किस भारतीय अंपायर को शामिल किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर नितिन मेनन। भारतीय अंपायर नितिन मेनन को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के अंपायरों के एलीट पैनल में शामिल किया गया है और उन्हें आगामी दो हज़ार बीस इक्कीस के सत्र के लिए एलीट पैनल में शामिल किया गया। अगर आई सी सी की फुल फॉर्म की बात करते हैं तो यह है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, मतलब कि अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद। इसकी स्थापना हुई थी पंद्रह जून उन्नीस सौ नौ को, मतलब कि उन्नीस सौ नौ को। इसका मुख्यालय है दुबई में, सी ई ओ है इसके मनु साहनी और इसके वर्तमान जो अध्यक्ष हैं जो है Indian Shashank Manohar. Next question, हाल ही में किसके द्वारा गरीब कल्याण रोजगार अभियान वेब पोर्टल लॉन्च किया गया? तो ये किया गया है हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा। गरीब कल्याण रोजगार अभियान भारत सरकार द्वारा अगले चार महीने में अपने गृह लौटने वाले प्रवासी कामगारों को अगले चार महीने तक रोजगार के अवसर प्रदान करने के लिए शुरू किया गया है। नरेंद्र सिंह तोमर हमारे देश के केंद्रीय ग्रामीण विकास, पंचायती राज और कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय। नरेंद्र मोदी नहीं, इसका आंसर नरेंद्र तोमर होगा। मैंने सॉरी गलती से आंसर दे दिया था इसका, नरेंद्र तोमर इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, निम्नलिखित में से किस ई कॉमर्स कंपनी ने पैकेजिंग में उपयोग आने वाली सभी सिंगल यूज प्लास्टिक को बंद करने की घोषणा की है? तो ये घोषणा की है अमेजन इंडिया ने। जबकि कंपनी ने इस वर्ष सौ फीसदी प्लास्टिक मुक्त और बायोडिग्रेडेबल पेपर टैब पेश भी किया था। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय मूल की किस अमेरिकी महिला को राष्ट्रपति पद के डेमोक्रेट उम्मीदवार बिडेन के डिजिटल कैंपेन का चीफ नियुक्त किया गया है? तो ये है मेधा राज। इसका करेक्ट जो आंसर है वो होगा मेधा राज। भारतीय मूल की अमेरिकी महिला मेधा राज को राष्ट्रपति पद के लिए डेमोक्रेटिक जो उम्मीदवार हैं बिडेन, उनके डिजिटल कैंपेन का चीफ नियुक्त किया गया है। वे डिजिटल विभाग के सभी पहलुओं पर यहाँ पर काम करेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा भारत का आई I T संस्थान दुनिया में ऑनलाइन डिग्री कराने वाला पहला इंस्टीट्यूट बन गया है? तो ये बन गया है हमारा आई I T Madras.
हाल ही में I T Madras ने डेटा विज्ञान और प्रोग्रामिंग में ऑनलाइन डिप्लोमा और बी एस सी कार्यक्रम शुरू किया है, जिसमें एडमिशन के लिए कोई एज लिमिट नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने हाल ही में दो हज़ार एक सौ पचासी करोड़ की कितनी परियोजनाओं की शुरुआत की है? तो ये अट्ठारह परियोजनाओं की इन्होंने शुरुआत की है, सॉरी बारह परियोजनाओं की शुरुआत की है, जिसमें लगभग सड़सठ लाख आबादी को यहाँ लाभ होगा। बुंदेलखंड से शुरू ये परियोजना चार चरणों में शुरू होगी, जिसकी लागत दस हज़ार एक सौ इकतीस करोड़ रुपए है लगभग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एक जुलाई को भारत के किस बैंक का स्थापना दिवस मनाया जाता है? तो एज you know ये है हमारा भारतीय स्टेट बैंक। तो एक जुलाई को भारत के भारतीय रिजर्व बैंक की सॉरी भारतीय रिजर्व बैंक, यहाँ पे एक जुलाई को भारतीय रिजर्व बैंक आएगा स्टेट बैंक की जगह। रिजर्व बैंक में दस हज़ार शाखाएं हैं और आठ हज़ार पाँच सौ ए टी एम नेटवर्क वाला भारतीय स्टेट बैंक सार्वजनिक क्षेत्र का सबसे बड़ा बैंक है। पाकिस्तान से आने वाले सभी फ्लाइट पर किस देश ने रोक लगा दी है? तो ये लगाई है यूनाइटेड अरब अमीरात ने। यूनाइटेड अरब अमीरात ने हाल ही में कोरोना वायरस के मामले की वजह से पाकिस्तान आने वाले सभी फ्लाइट्स पे रोक लगा दी है। यूनाइटेड अरब अमीरात की सरकार ने कहा है कि एयरपोर्ट पर ही कोरोना वायरस का टेस्ट किया जाएगा। जब तक टेस्टिंग लैब नहीं बनती तब तक किसी भी यात्री को प्रवेश नहीं दिया जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। तो आज के क्वेश्चन यहीं खत्म होते हैं। होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आई है तो please like share subscribe our channel. Thank you, thanks for watching success manch.